किसी भी बड़े कवि की उसकी विराटता की चर्चा अगर की जाए तो उनकी काव्य संवेदना या साहित्य संवेदना के परिप्रेक्ष्य में की जाती है। सियारामशरण गुप्त भी ऐसे ही बड़े कद के विराट दर्शन के रचनाकार बनकर हमारे सामने आते हैं। उनके समय में देश में निराशा, कुंठा, त्रास, बिखराव, टूटन, घुटन, पीड़ा, विपदा, हताशा, ये सब एक, एक चारों तरफ ऐसे परिवेश के रूप में उपस्थित हो गए थे कि देशवासियों को निराशा से निकालकर, उदासीनता से निकालकर आशा लोक की ओर, प्रकाश लोक की ओर ले जाने की आवश्यकता थी। सियारामशरण गुप्त ने मनोभावों को पढ़ा, मानसिकता को समझा और समाज के मनोविज्ञान को भलीभांति आत्मसात किया और प्रयत्न किया कि अपनी रचनाओं के माध्यम से, रचनाओं में उपस्थित पात्रों के माध्यम से, पुरा कथा, पुरा साहित्य, पुरा चरित्रों के माध्यम से वो एक ऐसी आशा का संचार करें जो देशवासियों को भावी भविष्य के उज्जवल पक्षों से अवगत कराएँ, परिचित कराएँ, उनके मनोमस्तिष्क में एक विश्वास पैदा हो। इसलिए अकर्मण्यता से, अशक्तता से उबारने का काम, कर्मण्यता की ओर, ओजस्विता की ओर उन्हें ले जाने का उद्देश्य, इसकी पूर्ति वो अपनी रचनाओं के माध्यम से करते हैं। सियारामशरण गुप्त लोकहित, राष्ट्रहित, जनहित, इसको अत्यधिक महत्व देते हैं। वो अपने पाठकों को, अपने देश के नागरिकों को ऊर्जा और ओज से जोड़ना चाहते हैं। इसलिए वह जो कर्तव्य और दायित्व विमुखता थी, उससे बाहर निकालने के लिए वो कर्म पथ की ओर, उन्हें अग्रसर करना चाहते हैं। उनकी समस्त कविता काव्य संग्रह हो, खंड काव्य हो, वो काव्योचित अर्थ गांधीर्य के साथ और पूरी प्रौढ़ता के साथ, सार्थक भाषा के साथ हमारे सामने उपस्थित होती है। उनकी साहित्य भूमि में जो बीज वपन किया गया, वह बीज वपन लोक सेवा के फल का आकांक्षी बनकर उपस्थित होता है। कला की साधना उनका ध्येय नहीं, वो अपने को कवि या रचनाकार दिखाना चाहते हो, बताना चाहते हो, ऐसा उनका मंतव्य नहीं है। वो तो एक वैचारिक मूल्यवत्ता की स्थापना करना चाहते हैं। हमारे गौरवशाली अतीत और अतीत के तमाम उन घटनाक्रमों को उद्घाटित करते हुए लोकहित, जन कल्याण, समाज के कल्याण की परिकल्पना, इसकी स्थापना करना चाहते हैं। नर किंबा पशु और विकलांग, ये दोनों कविताएँ सन 1942 में लिखी गईं। दैनिकी काव्य संग्रह में ये संग्रहित हैं और इनका प्रकाशन हुआ। सन 1942 के आसपास पूरे विश्व में व्याप्त युद्ध की विभीषिकाएँ, उसके परिवेश और परिस्थितियों का प्रभाव यह किसी से छिपा नहीं था। हमारे संपूर्ण भारतीय समाज और राष्ट्र तथा राष्ट्रवासियों पर इसका प्रभाव दिखाई दे रहा था। जीवन की दिन प्रतिदिन की समस्याओं, चुनौतियों, कठिनाइयों और युद्ध जनित निराशा, हताशा, भय, इसके बीच मनुष्य जैसे तैसे जीवन निर्वाह कर रहा था। हम जानते हैं कि जब युद्ध की विभीषिकाएँ चारों तरफ़ से घेर लेती हैं तो मानवता की हत्या होती है, मानवीय भावनाएँ आहत होती हैं। ऐसे परिवेश, ऐसी मानसिकता को अवहेलना की दृष्टि से देखी जाने वाली छोटी छोटी महत्वपूर्ण स्थितियों और घटनाओं को कवि ने अत्यंत गांधीर्य के साथ कविता के माध्यम से अभिव्यक्त किया, जोड़ दिया। लगभग सत्तर कविताओं के इस संग्रह में गुप्त जी अपने पाठकों को जागृत करना चाहते हैं। सजग द्वंद्व, भजूर, अंडमान, रुद्धकश, आज का पन्ना, उद्गम, नर किंवा पशु या विकलांग, ऐसी बहुत सी कविताएँ इसी दृष्टि से महत्वपूर्ण बन जाती हैं, उल्लेखनीय बन जाती हैं कि युद्धग्रस्त विश्व तथा रोगग्रस्त मानव जीवन की पृष्ठभूमि में कवि की आत्मा अत्यंत त्रसित होती है, कुंठित होती है, वेदनाग्रस्त होती है और सहानुभूति की दृष्टि से देखते हुए कवि जीवन को प्यार और स्नेह के, आनंद और उत्साह के, आलोक और जीवंतता के ओज कणों से सिंचित करना चा, चाहते हैं और वो करते हैं। उषा, संध्या, रात्रि, अंधकार, प्रकाश, पृथ्वी, आकाश, ऐसे बहुत से सुंदर चित्र वो उकेरते हैं, मानस पटल पर अंकित करते हैं। अपने काव्य संग्रह से वास्तव में वो मूल्यों की अविस्मरणीय डायरी सी लिखित रूप में प्रस्तुत करते चलते हैं। गुप्त जी का जो दर्शन है, गुप्त जी की जो दृष्टि है, वो इस बात का प्रमाण है कि प्रथम विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध, इनकी पूरे विश्व में जो विभीषिकाएँ थीं, इनके दुष्परिणाम थे, इनसे अलग-अलग देशों में मानवता किस तरह आहत हुई थी और कैसे सब अपनी अपनी शक्ति का प्रदर्शन करते हुए मानवता को कुचल रहे थे, उन सब घटनाक्रमों और दृश्यों को गुप्त जी अपनी रचनाओं के माध्यम से उद्घाटित करते हुए अहिंसा की वकालत करते हैं, मानवता, समरसता, सद्भाव की स्थापना करते हैं। वो कहते हैं कि हम किस दंभ और किस अहंकार में इस प्रकार से मानव को मानव से विलग कर रहे हैं। हम क्यों भूल रहे हैं कि मनुष्य एक ही है, आत्मा एक ही है। नर किंबा पशु कविता मूलतः मानव के प्रति करुणा का भाव जागृत करती है। मनुष्य के मनोमस्तिष्क में सुप्त संवेदनाओं को जागृत करती है। जीवन के अभावों से त्रस्त और जर्जर मानव समुदाय और व्यक्ति की व्यथा इस कविता के माध्यम से अत्यंत मार्मिक रूप में अभिव्यक्ति प्राप्त करती है। मानव अपने को अत्यधिक, अत्यंत बुद्धिमान और पशु पक्षियों को अबोध मानकर ही चलता है, जबकि न जाने कितने ही पशु पक्षियों को हम मनुष्यों से भी अधिक बुद्धिमान, वफादार, सेवक, प्रहरी, मधुरभाषी, आत्म बलिदानी सुख दुख के साथी, बोझा ढोने में मददगार, दूध आदि पदार्थ प्रदान करने वाले और यहाँ तक कि मांस आदि उपलब्ध कराने वाले कितने ही रूपों में हम पशु पक्षी समुदाय को देखते हैं। संवेदनाएँ पशु और पक्षियों की भी उतनी ही महत्वपूर्ण है। इसलिए गुप्त जी जिस तरह से मानवीय संवेदना के प्रति चिंतित दिखाई देते हैं, उसकी रक्षा के प्रति प्रस्तुत दिखाई देते हैं, ऐसे ही पशु और पक्षियों की संवेदनाओं की चिंता भी वो अपनी रचना धर्मिता के माध्यम से करते हैं। पशु पक्षी मानव से भी अधिक संवेदनशील होते हैं या हो सकते हैं, वो इस बात को भी रेखांकित करते हैं। वो अपने कर्म और क्रियाओं द्वारा कठोर से कठोर हृदय को भी पिघला सकते हैं। वे परस्पर सहानुभूति और सहयोग भाव तो रखते ही हैं, मानव जाति के प्रति भी अपनी उदारता और उदारता का परिचय वो देते चलते हैं। ये उदात्तता वास्तव में वंदनीय है, स्तुत्य है, जो पशु पक्षियों में मानव समुदाय के प्रति, मानवीय जाति के प्रति प्रकट होती है, दिखाई देती है। लेकिन न जाने क्यों मानव उन पशु पक्षियों के प्रति उतना संवेदनशील नहीं रह पाता, नहीं हो पाता। इसलिए गुप्त जी इस बात को बार बार उद्घाटित करते हैं, इस तथ्य की ओर संकेत करते हैं और वो कहते हैं कि जिस मानव पर मानव को तरस नहीं आता, बेरोजगारी, निर्धनता, अस्वस्थता, भूख प्यास, ऐसी अनेक स्थितियों में जब कोई मानव पसीज नहीं पाता, सहानुभूति प्रकट नहीं कर पाता, पत्नी की भूखी और इलाज के बिना मर जाने की जो स्थिति है, वह किसी सामाजिक को मानवीयता और नैतिकता प्रदान नहीं कर पाती। ऐसे में कवि की श्यामा गाय मरणासन स्थिति में रहकर भी उसे दूध दान देती है, दुग्ध दान, गाय जिसको हम माँ के रूप में देखते हैं। इसलिए गाय का स्थान भारतीय संस्कृति में, भारतीय समाज में, मानव संस्कृति में विशिष्ट रहा है। वो जो श्यामा गाय है जिसका उल्लेख मैं सियारामशरण गुप्त करते हैं, वो वास्तव में अपने घर, अपने मालिक के लिए वह मरणासन होकर भी दुग्ध दान इसलिए करती है क्योंकि उसकी सहानुभूति अपने मालिक के मानव समुदाय के प्रति स्पष्ट दिखाई देती है।
अपनी मालकिन के वियोग में उसकी आँखों में आँसू तैर जाते हैं। दर्द और वेदना की उदासी और एकाकीपन की मानवीय भाषा को गाय जैसा पशु समझता है। मनुष्य मनुष्य की वेदना को नहीं समझता, लेकिन पशु, गाय जैसा पशु अपने मालिक की, अपनी मालकिन की पीड़ा को, उसके एकाकीपन को, उसकी संवेदना को वह समझती है। किंतु तथाकथित सभ्य, सुशिक्षित और विकसित मानव इस बात को नहीं समझता। आज जिस दौर से, जिस समय से हम गुजर रहे हैं, जहाँ स्वार्थ केंद्रित आचरण और व्यवहार सर्वाधिक दिखाई देता है, मनुष्य का मनुष्य के प्रति राग तत्व न जाने कहाँ विलुप्त हो गया है। गाय अपने मातृत्व का निर्वाह आद्योपांत जीवन पर्यंत करती है। दुख में भी वह शामिल होती है और सुख में भी वह अपने आप को उपस्थित करती है। किंतु स्वार्थी मानव पशु से अधिक गया गुजरा साबित होता है। इसलिए कभी अनायास कह उठता है, बा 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 करते सुनकर आया यह ज्यों तंद्रित, श्यामा रोती है क्या उसको जो भव से निष्कासित। उस कठोर की आँखों में अब गहरे अंतस्थल के अंधकार से आवृत होकर दो दो आँसू छलके। ये जो चित्रात्मकता है, ये जो बिंबात्मकता है, यह कवि की विराटता की द्योतक है। किस तरह से उन्होंने उस संवेदनात्मक घटनाक्रम को, उस दृश्य को हमारे मनोमस्तिष्क पर अंकित कर दिया, हमारी आँखों के सामने एक चलचित्र सा उपस्थित कर दिया। उस कठोर की आँखों में अब गहरे अंतस्थल के अंधकार से आवृत होकर दो दो आँसू छलके। याद पड़ा इस मृत वत्सा ने दिया दूध सबका सब, उस विनाशा के लिए जगत ने दिए न दो दाने जब। संसार में मनुष्य, जब मनुष्य के लिए संवेदना शून्य दिखाई देता है, संकट में, पीड़ा में, दुख में उसकी मदद नहीं करता, तब पशु, गाय उसकी मदद के लिए उपस्थित होती है। इसलिए नर और पशु इन दोनों में कभी तुलना करता है और बताना चाहता है कि जिन्हें हम पशु मान लेते हैं, जिन्हें हम पशु मानकर संवेदना शून्य हो जाते हैं, उनका वध करते हैं, उनके मांस का सेवन करते हैं, यह अत्यंत त्रासद है, पीड़ादायक है, कष्टप्रद है, क्योंकि प्राण तत्व तो ईश्वर ने सभी को दिया है।
वह कौन सा बंधन सूत्र है या कौन सी वह प्रेरणा और मोहिनी शक्ति है जो यहाँ वहाँ स्वतंत्र घूमने वाली श्यामा गाय को अनायास खींचकर छप्पर के नीचे ला खड़ा करती है। वास्तव में इस बात का अनुमान हम लगा सकते हैं कि गाय का की एक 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 संवेदना, उसकी एक संबद्धता, उसका अपना पन मालिक और मालकिन से, परिवार से कैसे जुड़ जाता है। दया, करुणा, परोपकार, सहानुभूति प्रकट करने वाली मालकिन का निश्चेत पड़े रहना, रोज़गार की तलाश में दर बदर भटकते मानव की अनुपस्थिति में मालकिन की मृत देह के समक्ष अश्रु बहाना, रात रात में बां बां कर ईश्वर से उसकी निष्ठुरता की गाथा कहना, बिछड़े, बछड़े के मर जाने पर दूध देकर मालकिन को बचाए रखने की कोशिश करना, क्या नहीं जो मानव के पाषाण हृदय को पिघला दे। इतना ही सियारामशरण गुप्त इन तमाम घटनाक्रमों से, इन तमाम नैतिक, सांस्कृतिक और सामाजिक संदेशों और उद्देश्यों से मनुष्य को बोध कराना चाहते हैं कि हम पशुओं से भी कहीं गए गुजरे हो गए क्या? हमारा व्यवहार ऐसा क्यों हो गया कि हम मनुष्य की वेदना और पीड़ा को समझते नहीं, जबकि पशु जो है वह उसकी संवेदना मालकिन से, मालिक से इस तरह जुड़ जाती है कि वह अपने को संकट में डालकर कष्टों में रखते हुए भी मालकिन और परिवार की चिंता करती है। इसलिए कभी हृदय रो उठता है और श्यामा गाय से लिपट कर मनुष्य की पशुता पर बिलखता है। लिपट गया श्यामा से दुखिया, क्षत थी जिसकी वाणी। पशु थे तो पशु, नर थे तो नर, ये दोनों ही प्राणी। पशु पशु थे, नर नर थे, हैं तो दोनों प्राणी। प्राण तत्व तो दोनों में ही है, इसलिए कभी लिपट गया श्यामा से दुखिया, क्षत थी जिसकी वाणी। वह जो खामोश हो रही थी, स्तब्ध हो रही थी, उसकी वेदना और उसकी पीड़ा को कभी अनुभूत करता है। यह कविता निर्धन और साधनहीन व्यक्ति के जीवन भार की मार्मिक गाथा भी है। रोटी, दवा, वस्त्र, घर, रोज़गार का अभाव और एक तरफ़ नरक, ये जो तमाम तरह की चिंताएँ, स्थितियाँ हैं, गृह निर्माण, ये जो चिंता है, यह मनुष्य की मनुष्य के प्रति उदासीनता, ईर्ष्या, द्वेष, अवहेलना, असहयोग, पाषाणता और अश्रुओं के सागर में इसे डुबाने का, उसे छिपाने का प्रयत्न, यह सब सियारामशरण गुप्त अपनी कविताओं के माध्यम से, अपनी रचनाओं के माध्यम से प्रस्तुत करते हैं। मानव गाय और पत्नी को अन्न तथा भरपेट भोजन नहीं दे पाता, इसलिए दोनों अपने को मिटाती चलती हैं। किंतु श्यामा गाय तिल तिल कर मरते को दूध देकर जिलाना चाहती है और दवा के अभाव में स्वतः मर जाती है। अब गाय और मालिक की पीड़ा एक हो जाती है। दोनों एक ही दुख से दुखी होते हैं। काम की तलाश में आशा का सूर्य बनकर प्रातः निकलने वाला मनुष्य जब हर बार की तरह निराश और थका टूटा घर लौटता है तो उसका सूर्य अस्त हो चुका होता है। रोटी और दवा के अभाव में पत्नी भव बंधन काट कर चली जाती है, भूख और इलाज की सीमाएँ तोड़ देती है। ऐसे में मानव अपनी बेबसी और व्यवस्था पर, लाचारी और असमर्थता पर दुखी तो होता है, पर आश्वस्त अधिक दिखाई पड़ता है। रोज रोज भूख, बीमारी, इनसे लड़ने, इनसे संघर्ष करने का वह त्रासद सिलसिला बंद तो हो गया, इसलिए सोचता है, काम खोजने का जब निश को लौटा यह इस घर में रुग्ण पत्नी पहुँच चुकी थी तब तक लोकांतर में। ये जो पीड़ा है, यह जो वेदना है कि मनुष्य काम की तलाश में, रोजी रोटी की तलाश में घर से जाता है, लेकिन पूरा दिन व्यतीत होने पर जब लौटता है तो रुग्णा पत्नी लोकांतर में, परलोक में चली जाती है। दवा के अभाव में, भोजन के अभाव में, संघर्ष करते हुए, तनाव में रहते हुए वो इस स्थिति में आ जाती है। रोया नहीं, नहीं यह बिलखा, आँखों भी थी, आँखें भी थी रूखी, अच्छा हुआ बची वह मरकर, अब न रहेगी भूखी। ये जो मर्मांतक पीड़ा है, ये जो वेदना है कि पत्नी की मृत्यु पर इस बात से संतुष्ट है कि अब कम से कम वो भूख से रोज मरने को तो नहीं रहेगी। इस तरह की जो मानसिकता है, रोया नहीं, नहीं वह बिलखा, आँखें भी थी रूखी, अच्छा हुआ बची वह मरकर, अब न रहेगी भूखी। ये कैसी विडंबना है कि अग्नि को साक्षी मानकर जिसे वरा था, जिसके सुख दुख में मरकर भी साथ निभाने का संकल्प लिया था, जिससे जीवन जीवन का ही नहीं, जीवन मरण का नाता बनाया था, आज उसे चाहकर भी बचा ना सका। वह सभी संबंध, सभी रिश्ते नाते तोड़कर, त्याग कर इस लोक से परलोक चली गई। वही समाज उसके नियमों ने पावन दाम्पत्य सूत्र में बांधा था। उसे मरने से बचाने में वही समाज सहायक न हो सका। और तो और जीवन पर्यंत अभाव झेले, मृत्यु के बाद भी अग्नि का पेट भरने के लिए ईंधन का अभाव सालने लगा। जीवित थी तब दे न सका कुछ, दिया एक बस अनशन, आज चिता पर भी न दे सका उसे यथोचित ईंधन। मृत्यु को वर्ण करने पर अंतिम संस्कार के लिए ईंधन की आवश्यकता होती है। वह ईंधन भी जुटा न पाने की जो, जो टीस है, जो वेदना है, उसका उल्लेख कवि करता है। इस तरह मित्रों, सियारामशरण गुप्त अपनी कविताओं के माध्यम से, अपनी रचना धर्मिता के माध्यम से मनुष्य की और मानवता की उन तमाम चुनौतियों को उद्घाटित करते हैं, प्रस्तुत करते हैं, जो वैवाहिक जीवन में, दाम्पत्य सूत्र में बंधने पर लिए गए वचनों का उल्लेख करते हुए, उनकी प्रासंगिकता को रेखांकित करते हुए यह बोध कराते हैं कि मनुष्य कभी-कभी कितना विवश हो जाता है, कितना बेबस हो जाता है कि स्थितियाँ उसके नियंत्रण में नहीं रहती। वो चाहकर भी अपनी आँखों के सामने अपने जीवन साथी को जाते हुए देखता है, लेकिन वह उसके दीर्घायु होने के लिए, उसके स्वस्थ रहने के लिए बहुत से साधन जुटाना तो चाहता है, लेकिन स्थितियाँ उसे इसकी अनुमति नहीं देती। इसलिए जो अभाव जीवन भर झेले, जो वेदना, पीड़ा, त्रासदी जीवन भर झेली, मृत्यु के बाद भी वो सिलसिला टूटता नहीं है, क्योंकि गरीबी, बेरोजगारी, अभाव, ये सब उसका पीछा करते रहते हैं। तो ये जो मानव जीवन है, ये कैसे इन चुनौतियों का सामना करता हुआ आगे बढ़ता है। इसलिए प्रकारांतर से सियारामशरण गुप्त यह भी संदेश देना चाहते हैं कि हमें अपने को समर्थ, सशक्त, प्रबल बनाना चाहिए। हमें इन तमाम स्थितियों के लिए, उनका सामना करने के लिए अपने को समर्थ और सशक्त बनाते हुए जीवन यापन के, जीवन पर्यंत और मृत्यु तक पहुँचने के तमाम वो सारे साधन जुटाने चाहिए, उनकी रक्षा करनी चाहिए और मानवता नष्ट ना हो, संवेदनाएँ समाप्त ना हो, इसके लिए हम सबको यथासंभव प्रयत्न करने चाहिए। जीवन मरण तो सृष्टि का नियम है, लेकिन यह जो ईश्वर प्रदत्त मानव जीवन है, जो चौरासी लाख योनियों के बाद प्राप्त हुआ, उसका सम्मान करना, उसके प्रति अनादर का भाव न रहे, इसकी चिंता करना, यह सब भी मैथिली शरण गुप्त ने अपनी रचना धर्मिता के माध्यम से प्रकट किया है। जीवन की अनेक विडंबनाएँ मनुष्य को तोड़ती हैं, उसे संकट में डालती हैं। हम सबको यथासंभव सुख और दुख इसकी अनुभूति से गुजरते हुए मनुष्य और मनुष्य की संवेदना का सम्मान करना चाहिए, उसकी मदद करनी चाहिए, पशु और पक्षियों के प्रति भी संवेदना का भाव रखना चाहिए। ये तमाम तरह के संदेश सियाराम शरण गुप्त अपनी कविताओं के माध्यम से देते चलते हैं। मित्रों, वास्तव में सियाराम शरण गुप्त, मैथिली शरण गुप्त की तरह एक विराट फलक के रचनाकार हैं और उनकी कविताओं से, उनकी गद्य रचनाओं से हमें जीवन को जीने की कला, इसका संदेश भी प्राप्त होता है। इस विषय को यहाँ विराम देते हुए आपसे अनुमति चाहते हैं। अगली श्रृंखला के, की कड़ी में नए विषय के साथ उपस्थित होंगे। आज्ञा दीजिए। नमस्कार।